फिर एक बार आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल fact रिसर्च में। इस वीडियो में आप जानेंगे एक ऐसे पक्षी के बारे में जो बाकी पक्षियों से बिल्कुल अलग है। आइए शुरू करते हैं। यूँ तो ज़्यादातर चिड़िया दो डालियों के बीच में अपना घोंसला बनाती है, लेकिन ये चिड़िया एक ही डाल पर इस तरीके से अपना घोंसला बनाती है कि वो हर समय झूलता रहता है। इससे दो फायदे होते हैं। एक तो ऐसे घोंसले में दूसरे पक्षियों के आने का खतरा कम होता है और दूसरा कि वो और उसका पूरा परिवार झूला झूलने का भी मज़ा लेता है। इस पक्षी का नाम baya है। ये पक्षी ज़्यादातर अफ्रीका और एशिया के महाद्वीपों में ज़्यादा संख्या में पाए जाते हैं। baya पक्षी को इंग्लिश में weaver bird कहा जाता है। weaver सुंदर और बेहतरीन घोंसला बनाती है, जो पेड़ से लटका हुआ अक्सर मिल जाता है। weaver का घोंसला एक बेहतरीन कारीगरी होता है। weaver का घोंसला पत्तियों, छोटी टहनियों, घास से मिलकर बना होता है। weaver प्रकाश में रहने की बहुत शौकीन होती है, इसीलिए वो अपने घोंसले से रोशनी की व्यवस्था भी करती है। वह अपने घोंसले में जुगनुओं को भी बुन देती है। जुगनुओं को वो गीली मिट्टी की मदद से अपने घोंसले में लगाती है, जिसकी वजह से ये रात में जगमगा उठता है और ये नज़ारा बहुत ही सुंदर होता है। सुंदर होने के साथ यह इतना मजबूत होता है कि तेज आंधी में भी ये डाली से नीचे नहीं गिरता। ये घोंसला अपनी पकड़ डाली से बनाए रखता है। ये ऐसे पेड़ों पर अपना घोंसला बनाते हैं जो कि कांटेदार होते हैं, जिसकी वजह से शिकारी से इनके बच्चों का बचाव होता है। इन पक्षियों को ज़्यादातर बबूल के पेड़ पर घोंसला बनाते हुए देखा गया है। मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब यहाँ तक आ ही गए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें।